सब्सक्राइब कीजिए गैचेट फ्रीक को फोर लेटेस्ट टेक्नालोजी नियूज अप्लिकेशन रिव्यूज और मोबाइल रिव्यूज के लिए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोबिकेशन सबसे पहले मिलें और अभी फिलहाल कुछ दिनों से शायूमी बहुत ही पुरे रिव्यूज पा चुका है अभी तक काफी सारे कस्टमर्स से इसके काफी सारे अपडेट अभी तक सस्पेंड हो चुके हैं और मुझे भी समझ में नहीं आता है कि exactly MI इस पे कर क्या रहा है क्योंकि बहुत सारे अपडेट आकर के सस्पेंड हो चुके हैं अगर आपने मेरा पहला वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि मेरा MIUI वर्जन था वो था 9.5.6 जी हां क्या इसमे कोई बॉख्स या कोई प्रॉबलम या किसी भी प्रकार का इसमें कोई तकलीफ है या नहीं है और आपको यह अपडेट करना चाहिए या नहीं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको वीडियो सही समय पर मिल सकें तो जैसा कि आप दीख सकते हैं यहां पे पहला वाल अगर मैं बात करूं जिन्हों ने अपडेट किया था उसमें काफी सारे बग्स थे उसमें प्रैक्टिकली अगर मैं बताऊ तो फिर उसमें मुझे काफी सारा प्रॉब्लम मुझे खुद आया था इन फैक्ट फोन का प्रफोर्मेंस डाउन हो गया था चार्जिंग थोड़ी इंक्रीज हो गया थी बैटरी प्रफोर्मेंस मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा और कैमरा फ्रंट कैमरा काफी बार क्रैश करता अगर मैं बात करूं तो वीडियो मोड में जब भी मैं जाता था 9.5.6 में तो कैमरा क्रैश कर जाता था और फोन बंद हो जाता था तो कुछ भी हो जाता था ऐसा कुछ और उतना अच्छा परफोर्मेंस ने था और थोड़ी हीटिंग की प्रॉब्लम थी जिहां हीटिंग की थी फोन हीट हो रहा था काफी जादा गर्म हो रहा था लेकिन अभी मैंने 9.5.13 किया है अपडेट और अपडेट करने के बाद मैं भी आपको बोल सकता हूं कि फोन में कुछ हद तक सुधार किया गया है अभी फिलाल आपको हीटिंग यहां पर नहीं देखने को मिलता है क्वालिटी उतनी कुछ खास नहीं हुई है लेकिन पहले से थोड़ा बेटर है अभी भी मैं फ्रंट कैमरा की बात करो तो मुझे उतना कुछ खास यहां पर नहीं लग रहा कुछ सेंपल आप देख सकते हैं यहां पर तो मुझे कुछ जादा खास नहीं लगा है यहां पर यहां फिलाल क्योंकि अगर मैं यहां पर आपको प्रैक्टिकली अगर मैं दिखांगान तो आप यहां देख सकते हैं कि यह भी अगर में कैमरा को मूउफ करो तो थोड़ा सा यहां पर आटकता है और इमेजेस में अब बॉलूँ यहां improvement हुआ है, performance इंप्रूब हुआ है, battery life इंप्रूब हुई है, charging time में थोड़ा reduce, मुझे यहां पे कमी दिखा, charging time थोड़ा better है भी पहले से, और overall अगर बताऊं को performance में अभी मुझे यहां पे कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है, और अगर यह update आपने नहीं किया है, तो update कर ले, download link आपको description में मिल जाएगा, और अगर आपने update कर लिया है, और अगर कुछ मुझ से छूट गया ता आप मुझे comment section में बताए, इस वीडियो के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं, इस update के बारे में तो वो भी मुझे बताए, कुछ और depth में आप जानकारी चाहते है कि मैं इस update के बारे में लाऊं, और कुछ point है कर मैं मिस कर गया हूँ, तो मुझे definitely आप comment box में बताए, और मैं आपको इसके वीडियो ला करके दूँगा, तो ये तो रहा overall अभी जो update MI का जो आया है, 9.5.13, और ये भी in fact आपको नहीं मिलेगा, ये भी बीटा फेस में ही है, बहुत लोगों के मिला है, बहुत लोगों को नहीं मिला है, मेरा Google Drive का download link मिलेगा, वहाँ सब download कर सकते हैं, फोन में definitely इस update में कोई भी प्राब्लम नहीं है, कोई भी तकलीफ नहीं है, तो उम्मीद करता हूँ, इस वीडियो में दीगे जानकार, आपको पसंद आए होगी, पसंद आए होगी वीडियो को लाइक करें, लाइक बटन वीडियो के नीचे मिलेगा, बेल आइकन को दबाएं, सब्सक्राइब करें और बने रहें गैजट फ्रिक के साथ, और यूहीं बोलते रहें, जाहिंद वंदे मात्रम